गुद मॉर्निंग चिल्रन तो टुदे इस मंडे एंड देट इस 12 जुलाई 2021 तो मंडे को हिंदी में बोलते हैं सुमवार आज हम करेंगे करेंगे खर्व एंजन अपनी वर्क बूक करेंगे खर्व एंजन की ट्रेशिंग की थी नोटबूक में और हमने चितर देखे थे खर से खटमल और खर से खरगोश आज बुक पे देखते हैं कौन कौन से चितर हैं खर से खरबुजा क्या होता है melon अपने आप खाते हो न so it's very yummy fruit कैसा टेस्ट होता है melon का खरबूजे का कैसा टेस्ट होता है मीठा yes so खर से खरबूजा अब देखो दूसरा चितर के है खर से खरगोश ये तो हमने नोट बुक में भी किया था खर से खरगोश और मैंने आपको बताया था खरगोश बहुत तेज तेज दोडता है so मैंने आपको बताया था कच्छुए और खरगोश की कहानी सुनाने के लिए so आज हम अपने Google Meeting में कच्छुए और खरगोश की कहानी सुनेंगे right children अभी हम देखते हैं curve engine कैसे लिखना है first three lines में आपकी tracing दी है tracing आप अच्छे से करेंगे बिना pencil को छोड़े आप tracing अपनी complete करेंगे अब मैं आपको बताएंगे आप dot के ओपर कैसे लिखेंगे ठीक है so आज हम half page करेंगे so one, two, three, four lines आज हम करेंगे ठीक है half page हम लोग next day करेंगे so आप dot के ओपर कैसे लिखेंगे so आप देखो मैं मैं ने आपको one dot दी है so जो भी हम वेंजन बनाते हैं वो हम three lines three blue lines पे बनाते हैं so we have five lines one, two, three, four and five in our Hindi book right so हम वेंजन बनाएंगे blue lines पे so जो dot मैं मैं ने दी हैं हम start करेंगे अपनी standing line से तो पहले आप standing line बनाओ right children यहां से आप curve बनाएंगे first curve और यहां बिना pencil को छोड़े आप turn करके standing line के साथ join करेंगे और यहां हम बनाएंगे अपना circle वाला curve और C curve बनाएंगे and उपर हम sleeping line draw करेंगे so once again standing line make two curves and a C curve और उपर आप sleeping line बहुत अच्छे से formation बनाओगे आप जल्दी जल्दी सीख जाओगे आप अगर आप pencil को छोड़ेंगे नहीं अच्छे से tracing और करेंगे तो आपको dot के उपर लिखना भी आएगा standing line, first curve, down and join with the standing line and a C curve और sleeping line draw करेंगे तो ऐसे आप अपनी पूरी worksheet करो और माम को वापिस अपनी worksheet send करेंगे Thank you, have a nice day children Bye-bye